मेरे पयार भेन माय इंट मुत्रो के से आपस्याप बात करने वाले है एलचल फव इन्द आडड फैबलीट के बार में इस्ट बिलिट कर सकते हैं जो की lungs infection है और infection patient को होता है जो सांस लेने में प्रिशानी रहती है और खाशी रहती है दोनों आम समस्या है तो इन बिमारीों को ठीक करने के लिए doctor यह product prescribes करते है ताथ ही लंग्स से रिलेटिड बिमारी है जिसे हम्टुबर कलोरोसिस कहते है टीबी इसमें सैकिंड लाइन थिरेपी के रूप में दिया जाए तो इसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाता है यह है प्रोडेक्ट इसके अलावा बात की जाए सिनोटाइटिस की जिसमे व्यक्ति के जो नाक है नाक के आजू बाजू में ब्लोकिश सा रहता है जिस कारण से व्यक्ति का नाक बंद रहता है या नाक बहने लग जाता है इस कारण से सरदद भी होता है तो इन शमस्या में भी यानि एंटी डॉक्टर इन इन शमस्यों में इस प्रोडेक्ट का यू दर्द हो रहा है जलन हो रही है ताथ ही पस लाइट इंफॉर्मेशन उसमें आ रही है या बार बार उनको पेशाब लग रही है या कम पेशाब आ रही है उस समस्य में भी प्रोडेक्ट काफी फाइदमन सामने देखा गया है ताथ ही कई बार पेशेंट को यूरीन प्रोब् तो उस समय यूरीन कैटरेक्ट में इंफेक्शन हो जाता है उस इंफेक्शन को खतम करने के लिए भी यह प्रोडेक्ट बहुत ही कारगार है साथ ही यदि कोई व्यक्ति है जिसको प्रेटाइटिस की प्रोब्लम हो गई है जिसका मतलब की प्रोश्टेटेस में को स्वैलिंग आ गई है जो की एक गर्नती है जो हमारे यूटरस के पास में होती है और इस कारण जब सूजन आ जाती है तो उस समय में पेशाब करने में प्रोब्लम रहती है यूरिटीन में कोई ना कोई दिक्कत रहती है तो उस समय भी यह प्रोडेक्ट अच्छी फाइदेमन देखी ग टूब या वैगिना रूप में कोई ना कोई बिमारी उनको रहती है, तो उस समय गाइनोलोजिस इस प्रोडेक्ट को बहुत ही अच्छा परियोग लेते है, यदि कोई महिला है जिसको इस्केन डाइसेज है, या कोई पुरिश है जिसको इस्कीन डाइटिस या शोफ टाइसिस इंफेक्शन हो गया है जैसे की कैलूटाइटिस हो गया है एंटरेक्स हो गया है एंटरेक्स एक परकार की बिमारी है जोस्तो जिसमें एक बिलिश्टर हो जाता है हमारी स्कीन पे धीरे धीरे उसके चारो और स्वैलिंग हो जाती है उस टाइम के बाद में बलेक हेडिका हो जाता है और फिर उसमें बहुत जादा दरद होने लग जाता है तो उस समय में भी यह प्रोडेक्ट डॉक्टर द्वारा प्रेशक्राइब की जाती है और पेशेंट को यानि की मरीज को बहुत ही अच्छा फाइदा मिलता है इसके अलावा बात की जाए दोस्तों ट्रेविलरिस डाइरक्विया नाम से एक बिमारी है जिसमें ट्रेविलरिस के दोरान व्यक्ति को दस्त लगने सुरू हो जाते है और ये दस्त कई बार बलड हैडिय का खून में भी खून का भी रूप ले लेते है खून भी उसमें आने लग जाता है समय में भी एफ प्रोडेक्ट दिया जा सकता है यानि की डॉक्टर इस प्रोडेक्ट को लेनी की शलहा दे शकते है मेरे प्यारे भेनों भाईयों आपको दो बात विसेस रूप से ध्यान रखनी है अगर आप इस प्रोडेक्ट का यूज कर चुके हैं और आपको कोई भी परिशानी ये किसी भी तरह के का अन्य शाय डिफेक्ट दिखा है तो घबराएं नहीं तुरंट इस प्रोडेक्ट को लेना बंद करते और अपने डोक्टर से संपर्क करें नमबर तू किसी भी परकार की अन्य मेडिशीन या किसी भी अन्य परकार का कोई भी प्रोडेक्ट अपने डोक्टर के सलहा के नहीं लानी चाहिए क्योंकि मरीज की पैशेंट की उमर अकोडिंग अंदर बोडी में क्या चला है क्योंकि दोस्तो हर आदमी के अंदर अलग अलग हार्मोन